जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो के अंदर एक giveaway होने वाला है, तो अपने आंखें, कान, नाक, मुंह खोल के ये वीडियो देखें और पूरी देखें, जिससे आपको पता चल पाएगा इस वीडियो के अंदर जो giveaway होने वाला है एक फ़ोन का giveaway है बेसिकली दोस्तों। तो वीडियो को पूरी देखिएगा अगर आप फ्रीली एक फ़ोन जीतना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Khalid technical YouTube चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं realme 7i को। तो अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर लेते हैं और आज की वीडियो में सिर्फ अनबॉक्सिंग नहीं है, इसके फर्स्ट इंप्रेशंस और इसकी जो स्पेक्स हैं उसके बारे में इन डेप्थ बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा क्या एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस हो सकता है आपके लिए स्पेक्स को देखते हुए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ दोस्तों अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं और अनबॉक्सिंग के बाद मैं अपना एक क्विक ओपिनियन आपके सामने पेश करूंगा और इसके फर्स्ट इंप्रेशंस भी देखेंगे आपको फ़ोन जो है वो कैसा देखने को मिलता है। तो बेसिकली मेरे पास जो वेरिएंट है वो आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट है जो कि पाकिस्तान के अंदर लॉन्च किया गया और साथ ये अरोरा ग्रीन कलर है। तो जिस टाइम ये अनबॉक्सिंग मैं कर रहा हूँ अभी तक प्राइस कंफर्म नहीं है, तो इसका फुल रिव्यू देखिएगा ज़रूर, जिसमें आपको पता चल पाएगा क्या ये फ़ोन एक बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी डिवाइस हो सकता है, गेमिंग के अंदर कैसा परफॉर्म करता है और सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। और इस वीडियो के आखिर में आपको कुछ scores and to to scores अपने फर्स्ट ओपिनियन फर्स्ट इंप्रेशंस के साथ आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आपको पता चल पाएगा कि ये जो फ़ोन है आपके खरीदने के काबिल है या नहीं इस रेंज के अंदर। तो दोस्तों अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर लेते हैं 7i की realme की तरफ से। तो दोस्तों कुछ स्पेसिफिकेशन पहले पढ़ लेते हैं और कोशिश करूंगा अनबॉक्सिंग सिंपल से सिंपल हो कि आपका वक्त ज़ाया ना हो। दोस्तों यहाँ बैक की तरफ लिखा हुआ है कि 64 मेगापिक्सल का ए आई क्वाड कैमरा है और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ मेंशन है कि पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, अठारह वाट का क्विक चार्ज है और 90 हर्ट्ज़ का अल्ट्रा स्मूथ डिस्प्ले है। यहाँ स्नैपड्रैगन का 662 का प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट है और हमारे पास अरोरा ग्रीन कलर में ये अवेलेबल है realme 7i। तो इसे ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या कॉन्टेंट्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से इसकी सील को मैं ब्रोक कर लूँगा। तो दोस्तों फ़ोन जो है वो ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो दूसरे बॉक्स को हम साइड पे रख देते हैं और ये बॉक्स की तरफ आ जाते हैं कि इस बॉक्स के अंदर मेन कंटेंट्स क्या क्या हैं। तो पहले तो लिखा मिलता है hey welcome to realme family. तो इसके अंदर एक क्विक स्टार्ट गाइड और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन गाइड आपको देखने को मिलती है और साथ एक सिलिकॉन केस देखने को मिलता है जो कि ग्रे कलर में है और साथ में मेन डिवाइस देखने को मिलती है। और मेन डिवाइस को हम साइड पे रखते हैं, पहले चलते हैं मेन बॉक्स की तरफ। दोस्तों एक पावर ब्रिक आपको देखने को मिलती है जो कि 18 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है अगर कैमरा सही से फोकस कर पाए। तो साथ में दोस्तों आपको एक टाइप सी की केबल देखने को मिलती है। यहाँ दोस्तों यहाँ एक टाइप सी की केबल आपको देखने को मिल रही है। अगर मैं यहाँ से खोल के आपको दिखा पाऊँ तो ये एक टाइप सी की केबल। और यहाँ दोस्तों मेन डिवाइस आ चुकी है, डिब्बा हो चुका है खाली। और दोस्तों जैसे कि realme के अंदर आपको जो है सिम इजेक्टर है वो यहाँ देखने को मिलता है, एक सिम इजेक्टर भी देखने को मिल रहा है जिसे आप सिम पिन भी कहते हैं। और मेन डिवाइस आ चुकी है हमारे पास, तो इसको ओपन कर लेते हैं।
दोस्तों मेन डिवाइस हमारे सामने है, आप देख सकते हैं। दोस्तों मेन डिवाइस को ऑन करते हैं और देखते हैं इसके फर्स्ट इंप्रेशंस। तो फर्स्ट इंप्रेशन में इसके अंदर बैक की तरफ जो कट है काफ़ी बेहतरीन लग रहा है, आप देख सकते हैं। बैक की तरफ एक कट है यहाँ से और साथ में फिंगरप्रिंट स्कैनर भी बैक की तरफ है। और यहाँ दोस्तों ये डिवाइस को ऑन कर लेते हैं और सामने की तरफ आपको एक पंच होल वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है। बैक की तरफ क्वाड कैमरा है, 64 मेगापिक्सल मेंशन है, टाइप सी की पोर्ट है, 3.5 जैक है और साथ ही एक स्पीकर ग्रिल है। तो फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हल्का लग रहा है मुझे, तो इस चीज़ के हवाले से ग्लोसी लुक होने के साथ साथ फ़ोन काफ़ी हल्का देखने को मिल रहा है, जो कि मुझे लग रहा है काफ़ी अच्छी चीज़ हो सकती है इस फ़ोन के लिए। तो इसे ओपन कर लेते हैं। दोस्तों जब तक ये ऑन होता है हम इसी सिम सिचुएशन देख लेते हैं कि ट्रिपल सिम है, डुअल सिम है। तो दोस्तों यहाँ आपको एक non hybrid triple SIM slot देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और दोस्तों इसका जो ये साइडें हैं ना, ये मैट फिनिशिंग के साथ आती हैं। ये साइड जो हैं जिसे आप कड़ा कहते हैं या फिर आप बेस कह सकते हैं, ये मैट फिनिशिंग के साथ आती है, जबकि बैक जो है वो ग्लोसी फिनिशिंग के साथ आती है। इसे ऑन कर लेते हैं। तो फ़ोन जो है वो ऑन हो चुका है। तो यहाँ मुझे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है ऑन होते ही। तो अभी मज़ीद इसको चेक करते हैं कि इसके अंदर आपको क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलती हैं। तो इसके अंदर एंड्रॉयड 9 देखने को मिल रहा है दोस्तों, एंड्रॉयड 10 नहीं है, एंड्रॉयड 9 आपको देखने को मिल रहा है, आठ जी बी की रैम है। दोस्तों एक फर्स्ट बूटअप में कैमरा टेस्ट कर लेते हैं छोटा सा। तो हम कोई इसकी चार्जर ही रख लेते हैं जिससे हमें अंदाज़ा हो सके। तो यहाँ अगर मैं फ़ोटो लेता हूँ, चार्जर की रेटिंग की फ़ोटो लेता हूँ, तो क्या मुझे सही से रेटिंग नज़र आ पाएगी? तो फ़ोटो ले ली है, तो फिर ज़ूम करके देखते हैं, परमिशन दे देते हैं। तो अगर हम जूम करके देखते हैं तो बिल्कुल रेटिंग जो है वो वाज़ेह नज़र आ रही है, कुछ ज़्यादा वाज़ेह नहीं है लेकिन आपको सही से नज़र आ पा रही है। तो फ्रंट कैमरा से एक फ़ोटो ले लेते हैं। फ्रंट कैमरा की अगर डिटेलिंग की बात करें, फ्रंट कैमरे की डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं। तो फ्रंट कैमरा की डिटेलिंग भी काफ़ी कमाल है।
तो दोस्तों बेसिकली गिव अवे जो है वो Realme C15 का होने वाला है realme की तरफ से हमारे चैनल पे। तो giveaway के अंदर हिस्सा लेने के लिए आपको सिर्फ करना इतना है, वीडियो को लाइक करना है, पूरी वीडियो को देखना है, वीडियो के नीचे आपको कोई भी कमेंट करना है, कोई भी अच्छे अच्छे अल्फाज, जो भी अल्फाज आप बोलना चाहें, और मेक श्योर कि आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, क्योंकि जो इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करेगा वो giveaway के अंदर इंक्लूड नहीं होगा। नीचे आपको लिंक दे दिया है मेरी Instagram Profile का, Khalid technical उसकी प्रोफाइल का आप कह लें कि यूज़र नेम है, तो वहाँ जाकर फॉलो करें बाज़रूर, क्योंकि वहाँ ही giveaway का रिजल्ट अनाउंस होगा। और जो giveaway के अंदर पार्टिसिपेट जीत चुक, जो giveaway जीत गया और बाद में मुझे पता चल गया कि इंस्टाग्राम के अंदर फॉलो नहीं है, तो फिर giveaway मुझे दोबारा से करना पड़ेगा। और दोस्तों इस giveaway का रिजल्ट जो है आपको संडे वाले दिन देखने को मिलेगा, तो स्टे ट्यून्ड, संडे वाले दिन तक आपको जो है इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा।
दोस्तों पहले बात कर लेते हैं डिस्प्ले के हवाले से। दोस्तों फ्रंट की तरफ जो डिस्प्ले है ना, ये एक seven twenty P plus resolution वाला डिस्प्ले है जो कि 90 हर्ट्ज के साथ आता है। ये एक पंच होल डिस्प्ले है और फ्रंट की तरफ बेजल ना होने के बराबर है। नीचे की तरफ आपको एक बड़ी सी चिन्ह देखने को मिलती है, उसके अलावा कोई बेजल नहीं देखने को मिलते हैं। और ये फ़ोन काफ़ी हल्का है, काफ़ी स्लिम है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। realme जो आजकल है वो डिज़ाइन पे काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहा है। तो ये आपको परफॉर्मेंस तो मैं कह सकता हूँ कि डिस्प्ले जो है परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी प्रोवाइड करेगा, क्योंकि 90 एफ पी एस तक आपको गेमिंग देखने को मिल सकती है इस फ़ोन पर।
90 एफ तक आप वीडियो देख पाएंगे, आपको कोई मसला नहीं होगा। लेकिन दोस्तों सेवन ट्वेंटी पी पिक्सल्स हैं, थोड़े कम पिक्सल्स हैं, लेकिन स्क्रीन में कुछ आप कह सकते हैं ना पिक्सल के हिसाब से कोई मसला नहीं देखने को मिल रहा है डे टू डे यूजेज में। लेकिन दोस्तों जब आप मल्टीमीडिया कंज्यूम करेंगे, गेमिंग करेंगे, ज़रूर ब ज़रूर आपको कहीं ना कहीं आपको पता चल पाएगा सेवन ट्वेंटी पी जो डिस्प्ले है वो आपको जो है टेन एटी पी में क्या फ़र्क प्रोवाइड करता है। अगर आप टेन एटी पी वाला फ़ोन एक साइड पे रखेंगे और सेवन ट्वेंटी पी एक साइड पे रखेंगे। और यहाँ दोस्तों अगली बात करें तो इसके एन टू टू बेंचमार्क्स पे आ जाते हैं कि एन टू टू पे इस जो फ़ोन ने कितना परफॉर्म किया, क्योंकि इसके अंदर स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी टू प्रोसेसर है जो कि एक नया प्रोसेसर है, तो इस पर कैसा परफॉर्म किया इसने। तो एन टू टू पे इसका स्कोर निकल के आया है एक लाख चौरासी हज़ार चालीस, तो आप एक लाख चौरासी हज़ार स्कोर कह सकते हैं। और यहाँ दोस्तों बैक की तरफ आपको क्वाड कैमरा देखने को मिलते हैं। दोस्तों पहला जो कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, दूसरा कैमरा जो है 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को मिलता है, यहाँ एक आपको जो है ब्लैक एंड व्हाइट सेंसर देखने को मिलता है और यहाँ एक डेप्थ सेंसर भी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ ये जो फोन है काफी अच्छी फोटोज कैप्चर कर रहा था, कुछ फोटो सैंपल आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, काफी अच्छी फोटो सैंपल प्रोवाइड कर रहा था। लेकिन इसका फुल कैमरा रिव्यू के लिए वेट कीजिएगा, इसका फुल कैमरा रिव्यू भी करूंगा क्योंकि ये काफी अच्छी रेंज का फोन है और इसके अंदर कैमरा का अच्छा होना बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ में आपको टाइप सी की पोर्ट देखने को मिलती है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक देखने को मिलता है जैसे आपने अनबॉक्सिंग में देख लिया। और साथ साथ दोस्तों इसका जो ये कड़ा है ना साइड वाला, जिसे आप कहते हैं कि इसकी बेस है, वो आपको मैट फिनिशिंग के अंदर देखने को मिलती है, जबकि बैक आपको ग्लोसी लुक के अंदर देखने को मिलती है, ग्लोसी प्लास्टिक है बैक की तरफ, जिसके अंदर एक कट आपको देखने को मिलता है ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड कोई कट नहीं है। ये realme के कट डिजाइन आपको ज्यादा देखने को मिलते हैं। दोस्तों एक चीज यहाँ मैं क्रिटिसाइज करना चाहूंगा, बैक की तरफ आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर प्रोवाइड किया जाता है, जबकि जो लेटेस्ट अभी इनोवेशन चल रही हैं, लेटेस्ट फोन चल रहे हैं, वह आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया जाता है, जिससे ये होता है कि आपकी जो बैक की जो प्लेट है, बैक का जो आपका डिजाइन है वो जरा अच्छा देखने को मिलता है, बैक की लुक जरा अच्छी आती है। लेकिन यहाँ आपको जो है realme ने बैक की तरफ फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है, जो कि मैं इस फोन का ड्रॉबैक समझूंगा। लेकिन दोस्तों फिर भी डिजाइन के हवाले से काफी अच्छा फोन है, डिजाइन की तरफ से कोई शिकायत नहीं भाई लोग। तो यहाँ डिजाइन जो है काफी कमाल का आपको दिया गया है। दोस्तों इसका फुल रिव्यू जल्दी पोस्ट होगा, जिसके अंदर मैं गेमिंग रिव्यू भी करूंगा, कैमरा रिव्यू भी करूंगा, तो उसमें आपको पता चल पाएगा ये जो फोन है एक अल्ट्रा जब आप गेमिंग करते हैं इसमें तो कैसा परफॉर्म करता है, अगर आप कैमरा इसका यूज करते हैं तो कैसा परफॉर्म करता है, डे टू डे यूजेज में ये फोन कैसा परफॉर्म करता है। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था, फिर मैं वीडियो के साथ, अल्लाह हाफिज़।